एक आतमा का वजन कितना होता है? दरसल 1907 इस्वी में एक फिजिसियन डंकन मैकडवेल ने एक एक्सपरिमेंट किया था जिसमें उन्होंने 6% का वजन किया मरने से ठीक पहले और फिर वजन किया मरने के बाद मरे हुए लोगों के बॉडी वेट में 21.3 ग्राम का वेट डिफरेंस मिला था इसी एक्सपरिमेंट के बाद माना जाने लगा कि सोल यानी आतमा का वजन 21 ग्राम होता है अस्टेलिया के रेंऄ फोरेस्ट में एक प्लांट पाया जाता है जिसका नाम जिंपी प्लांट या सुसाइड प्लांट है इस पेड में बहुत चोटे चोटे काटे होते हैं इन काटों के अंदर निरो टॉक्सिन पॉजन होता है वाई नीरो टॉक्सिन पोईजन जो कोब्रा, करायत और ब्लैक मामा जैसे जहरीले सापों में पाया जाता है अगर इनसान को ये चूप जाए तो तुरंत उल्टी होने लगती है और बहुत तेज दर्ध होता है और कभी-कभी लोगों की मौत भी हो जाती है स्किंक्स, लिजट परजाती का सबसे सुन्दर लिजट है इसकी सुन्दर रंग के चलते बहुत लोग इसे अप्पेट की तरह भी पालकते हैं लेकिन इस लिजट की कुछ अनोखी खूबिया है धरसल स्किंक्स आखे बंद करके भी देख सकता है लीजर्ट प्रजाती में एक Jesus Christ लीजर्ट जो पानी में चल सकता है पानी में चलने की इसकी ये बहुत अध्बुत कला है जब से बैटरी का विस्कार हुआ है तब से इंसान लगातार रिसर्च में लगे हैं कि कैसे इसकी कैपेसिटी को और इसके पावर को बढ़ाया जा सके ओक्सपर्ड में एक एलेक्ट्रिक बेल है जो अठारो सो चालिस से अपने ओर्जिनल बैटरी पे ही अभी तक चल रहा है लेकिन अप्रिल 2016 में एक एर्वीन उनिवर्सिटी के स्टुडेंट माईले थाई ने एक एक्सपरिमेंट में नेनो वायर्स को जेल से कोट कर दिया जिसके चलते जो बैटरी बनी वो 400 साल तक चल सकती थी लेकिन इस एक्सिडेंट से बने हुए इस बैटरे अभी भी सोध चल रहा है दुनिया भर में एपल मोबाइल और एपल प्रोड़क्स का बहुत क्रेज है आइपॉन की सेकुरिटी और फीचर्स के सब दिवाने हैं आइपॉन 5S में फिंगर्प्रिंट सेंसर को लांच किया था और बोला था सेक्यूर्ड फोन है लेकिन जैन क्रिसलर जो एक कम्प्यूटर साइंटिस्ट और एक हैकर भी है हैकिंग की दुनिया में उनका नाम स्टार बग है उन्होंनों 24 गंटे के अंदर ही आइपॉन की फ से ही बना लिया था स्केलेटेन फ्लावर अमेरिका और एसिया में पाया जाता है यह सफेद रंग का फूल बहुत खूबसूरत और अच्य लगते हैं लेकिन जब बारिस होती है और बारिस के पानी जब इन फूल के पत्तों पे गिरती है तो इसके यह पत्ते यौपेटल्स पारदर्सी यानि ट्रांस्परेंट हो जाते हैं इस खूबी के चलते ही इन्हें skeleton flower भी बोला जाता है इंडोनेसिया को land of volcanoes भी बोला जाता है इंडोनेसिया में एक जौला मुखी है जिसका नाम क्वाजेन है इस जौला मुखी में एक अजब सी खूबी है इस जौला मुखी से blue lava और blue fire निकलता है दरसल इस volcano से sulfur निकलती है और जब sulfur हवा से react करती है तो उसमें बहुत गरम blue flame निकलते हैं इस लिए इस volcano का नाम blue volcano भी है हर इंसान के fingerprint की तरह उसका signature भी unique होता है और यही हम लोग को एक दूसरे से अलग बनाता है जापान में एक अजीब प्रता है कि वहां के लोग sign करने के बजाए stamp का प्रयोग करते हैं इसी stamps को hanko करते हैं हर Japanese के पास अपना एक unique और अलग stamp होता है या अलग hanko होता है Chinese chalk जिसको हम लोग भारत में लक्ष्मन रेखा के नाम से जानते हैं ants को और कोक्रोचों को भगाने में यह बहुत कारगर है क्या आप जानते हैं कि यह काम कैसे करता है दरसल लक्ष्मन रेखा में दो insecticides होते हैं data metharine और cyper metharine यह chemical एक neurotoxic venom की तरह काम करता है और ants कीडो कोकरोचों को मार देता है सारपा सालफा एक ऐसी मचली है जिसे party fish या dream fish भी कहा जाता है यह मचली स्पेन, अफरिका और Mediterranean Sea में मिलते हैं इस मचली में एक toxin पाये जाता है जब कोई इंसान इसे खा ले तो उसे hallucination होने लगते हैं यह hallucination 36 गंटे तक हो सकते हैं रोमन एंपायर में रोमन्स डिनर में इसे नसा करने के लिए भी खाते थे National Geographic Magazine के एक फोटोग्रापर जो रोबर्ट्स ने इस मचली को खाने के बाद लिखा था कि उन्होंने बहुत एक्स्ट्रीम hallucination फील किया था जिसमें उन्हें अजीब अजीब चीज़ें दिखाई दे रही थी और ये असर उन्हें 36 गंटे तक रहा था क्या आप पार्टी के लिए इस फीस को ट्राइ करना चाहते हैं कमेंट में बताईएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें जाहिन